आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉस्मोस M.I.U. 11 रोंग के बारे में जो की M.I.U. 11 के बीटा वर्जिन 9.9.26 के उपर बेस्ट है इसके अंदर आपको कुछ कस्टमाईशन के फीचर मिलते हैं जैसे कि आप स्टेटस बार देख पा रहे होंगे हमारा यह जो है यह यह आई ओएस का जो सेटस बार है जिसमें सारे नेटवर्किंग आइकन्स आपके लेफ्ट साइट पे हैं क्लॉक आपके सेंटर पे है और तो यह रिखे सबसे पहले हैं आपको और स्पेक्स पेज चेक कर रहे था हूं डिवाइस मॉडल एड्मी नोट फाइव एमाई वर्जिन जो है एमाई 11 कॉस्मोस 2011 9.9.26 बीटा वर्जिन एंडूइड 9 पनी पाई पे बेस्ट है और 5 अक्टूबर 2019 का आपको इसके अंदर स सारी की सारी चीजें जो हैं आपको एमाई 11 की ही इसके अंदर मीलेंगी बट आपको कुछ एक्स्ट्रा कस्टमाईजेशन के फीचर इसके देखने को मिलते हैं मैं सारे फीचर्स आपको नहीं बताऊंगा एमाई 11 के क्योंकि और काफी सारी वीडियो बना चुका हूं वह आ अगर आपको डिखायर तो हमिरा और इसके अगाków्राइब बाताहा है तो अगर आप अगरम गाते लोक्रिश और झाली में सीजह बैटेश को आपको आपके ब्रच एक्स्ट्रिक्राइजन मिलती हैं को चेंज एक चेंज करते हूं किस त्रिक वो काम करते हैं आप चले गए आप फोल्ड के उपर तो यह देखिए अब कुछ इस तरीक के अनिमेशन देख पा रहे हूं कि आप जो है कैसे गिर रहे हैं उपर से नीचे इस तरीक अनिमेशन आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं तो अभी मैं इनको डिफॉल्ट पर कर देता हूं तकि कि अपको सारे डेमो में अच्छी तरफ इक सिदी खरी शाता सदिक सते हैं तो स्टेुस बार में आप सेटैस बार में आप स्टाइल को चेंज कर सेथे हैं जैसे अए यू करें अगर आपको एश्वुर्फ कर हैं तो आप डिफॉल्ट फेरी चरने के बाद आपको इदा जैसे हमने फोर कर दी अब आप जैसी को रीबूट करेंगे आप उसके बाद जो हैं आप फोर स्विचस देख पाएंगे एक तरीके से यह सारी चीजे आप इसके अंदर इसली चेंज करते हैं आपको एवर रीबूट जरूर करना पड़ेगा इसके अंदर और और कुछ चीज यह सारी चीजे आपको इसके अंदर देखने को मिल भी हैं आप जो अपने आइकन से उनके लीबल को चेंज कर सेते हैं यहां पर रिफ्लेक्शन एफेक्ट देना चाहें वह देसेते हैं आपको इसके इंदर ब्लर एफेक्ट्स मिल लाता है आप इसको एनेबल कर दीजिए लाये ऑफ़ के अफ-छिश जीश तरीटेट्स में अपधोंगी वार्डर खतम होगी अगर अब आप इसको थोड़ा और अगर दकते अपने चाहर कर दिचासे मचैनर उनसे enable लिग औक्र आपको इसके अनने मिल रिफर्टर आंप ब्लेट मेनू मिल जाता है उत्मे भी अब लर रेट को चेंज कर सेते हैं आप लिस्ट आफ अप्लिकेशन कौन को फाइड करना चाहते हैं वो सारे फीचर मिल जाते हैं आपको डबल टैप शुछ श्वाइप यह सारे चीज़े भी आप इसके अंदर जाके यूज कर सेते हैं बाकि जो आपको Mio 11 के अंदर देखने को मिलते हैं काफी लोग यह जानना चाहेंगे कि आप जो है PUBG इसके अंदर कौन से मोड पे खेल आरहें तो PUBG आप इसके अंदर बैलनस मोड पे खेल पाते हैं HD मोड पे आप नहीं खेल पाते हैं सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसके आपको H.A.L. आपको यहां पे है 0 लिखा हो दिखेगा जैसे विए आपको यहां 1 दिख रहा है यहां पे 0 लिखा हो दिखेगा आप उसको 1 कर लेंगे और सेव कर लेंगे और एक पर फोन को प्रफेक्ट्रीबूट करेंगे उसके बाद आपके फोन के अंदर जो है इनेबल हो चुका होगा यह दिए इस तरीके सामने अपने फोन में एक इनेबल किया है साथ इसाथ Google आपको मिल आते हैं आपको श्लो मोशन इसके अब करेंगे च्टान करेंगे तो अब हम बात करते हैं इस रूम को आप इंस्टॉल कारेंगे इसको इंस्ल्ला करने के पर इछ जेका है यह वह ज़ी फाइल है ये वो ज़ी नोट वाई ये की 1.65GB के आसपास कि ये आपको मिलती है तो आप simply अपने फोन को जैसी करीं मोड के बूत करेंगे अपने फोन के अंतर ही इसके अंतर रिक वरीम उट का उप्शन मिलता है तो हम यहीं से को रिक वरीमोड पर बूट कर रचेंगे अधरवाइस आप पॉल्यूम आप पावर के बटन को होल रखके भी अपने फोन को रिकवरी मोड पर पूल कर सेते हैं हम इस ताइम पर और इंज फॉक्स के रिकवरी यूज कर रहे हैं तो हम उसके तुरू जो है इस रोम को फ्लैश करेंगे इसके बाद इस रोम के फाइल को फ्लैश करेंगे अभी बूत पर रहा हूं यह फस्ट बिल्ड है आपको छोटे मोटे बगस देखने को मिलेंगे पर कस्टमाइशन के मोस्टली फिचर्स अभी इसके इंवर काम कर रहे हैं कोई दिक्कत मुझे अभी तब देखने को नहीं मिल फ्लैश कर लेना है तो यह मेर अबाउट 3-4 मिनिट्स लेगी फ्लैश होनी का तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं ताकि यह फ्लैश हो जाए तो यह दिखिए फाइली रोम जो है इंस्टाल हो गया है हम रीबूर सिस्टम कर देते हैं अब अब आपने जो कॉस्मोस रोम है आपको आज का वीडियो और रोम पसंद आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेजेगा और लाइक कमेंट शेर करना मत भूलेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड बाबाई